दोस्तों, जाने अनजाने में हम में से ज़्यादातर लोग पैसे के मामले में, आर्थिक मामले में दो तरह से अपना जीवन जीते हैं। पहला, पैसे का मालिक बनकर और दूसरा, पैसे का गुलाम बनकर। अब ये चॉइस आपके हाथ में है कि आप इनमें से कौन सा चुनाव करते हैं। क्या आप अपने पैसे का मालिक बनना चाहते हैं या फिर आप पैसे का गुलाम बने रहना चाहते हैं? दोस्तों, मुझे पूरा विश्वास है कि आप ज़रूर अपने पैसे का मालिक बनना चाहेंगे, ना कि गुलाम। और पैसे का मालिक बनने के लिए ये ज़रूरी है कि सबसे पहले आप अपने आर्थिक स्थिति का जो बागडोर है वो अपने हाथ में संभाल लें, पूरी जिम्मेदारी लें और अपनी कमाई, अपनी आमदनी, अपने पैसों का सही तरह से मैनेजमेंट करना सीखें। क्योंकि पैसों का मालिक बनने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप पैसों का जो मैनेजमेंट है, उनका जो प्रबंधन है, वो आप सही तरह से करना सीखें। अदरवाइज जब तक आप अपने पैसों का सही तरह से मैनेजमेंट करना नहीं सीखेंगे तब तक आप अपने पैसों का मालिक नहीं बन पाएंगे। क्योंकि हर एक मालिक की जो पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो यही होती है कि सबसे पहले वो अपने सभी रिसोर्सेज, यानी कि जो भी उसके पास संसाधन मौजूद हैं, जो भी उसके पास चीज़ें मौजूद हैं, उसका वो सही तरह से मैनेजमेंट करे और उनका बेस्ट इस्तेमाल करे। बेस्ट इस्तेमाल करके जो भी उसका लक्ष्य है उसे वो हासिल करे। ठीक ऐसे ही आपके पास भी आज जो भी आमदनी आप कमा रहे हैं, जो भी पैसे आपके पास आ रहे हैं, उन पैसों का सबसे पहले आपको सही तरह से मैनेजमेंट करना सीखना होगा अगर आप सच में अपने पैसों का मालिक बनना चाहते हैं। बात करें कि कैसे आप अपने पैसों का सही तरह से मैनेजमेंट कर सकते हैं, तो इस टॉपिक के ऊपर यानी कि money management के ऊपर मैंने पहले भी वीडियोस बनाए हुए हैं और ये बताया हुआ कि कैसे आप अपना money management कर सकते हैं, कैसे आप अपना नेटवर्थ कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे आप अपने फ्यूचर की या फिर फाइनेंशियल प्लानिंग करके अपना एक पोर्टफोलियो बना सकते हैं। ज़रूरत बस इस बात की है कि आप इस टॉपिक को सीरियसली लें और ये तय करें कि आप सच में अपने पैसों का मालिक यानी कि ऑनर बनना चाहते हैं, ना कि आप पैसों का गुलाम बने रहना चाहते हैं। दोस्तों, याद रखिए कि या तो आप अपने जीवन की जो बागडोर है वो अपने हाथ में ले सकते हैं और खुद के मालिक बन सकते हैं, अदरवाइज आपको ज़िंदगी भर इस बात के लिए तैयार रहना होगा कि अगर आप खुद के मालिक बनते नहीं हैं, यानी कि अपना खुद का जो धन प्रबंधन है वो नहीं करते हैं, नहीं सीखते हैं, तो आपको किसी दूसरे का जो आदेश है, जो ऑर्डर है, वही फॉलो करते रहना होगा। और ये कोई भी नहीं चाहता कि वो हमेशा दूसरों के ऑर्डर ही फॉलो करे और हर आदमी चाहता है कि वो अपना मालिक बने। और I am sure कि आप भी ऐसा ज़रूर चाहते होंगे। तो I hope कि आप इस वीडियो से इतनी सीख ज़रूर लेंगे कि आप ये जिम्मेदारी लेंगे कि हाँ, मुझे अपने पैसों का मालिक बनना है और इसके लिए जो कुछ भी करना होगा मैं करूंगा और साथ ही साथ जो कुछ भी मुझे सीखना होगा वो मैं सीखूंगा और सीखते हुए आगे बढ़ूंगा। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं तो आप जानते होंगे कि मैं आपके लिए डेली ऐसे वीडियोस लाता रहता हूं जिसमें आपको एक रिमाइंडर मिलता है, जिसमें आपको एक मोटिवेशन मिलता है, जिसमें आपको एक प्रेरणा मिलती है, आपको सीख मिलती है कि कहीं ना कहीं आपको अपने धन का, अपने पैसों का सही तरह से मैनेजमेंट करने की ज़रूरत है। अगर आप अपने पैसों का सही तरह से मैनेजमेंट करते हैं तभी आप अपने पैसों के ऊपर, अपने फाइनेंस के ऊपर, अपनी आर्थिक स्थिति के ऊपर कंट्रोल रख पाएंगे। क्योंकि एक बेहतर जीवन जीने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि सबसे पहले आपका अपने आर्थिक चीज़ों पे, अपने आर्थिक स्थिति पे कंट्रोल हो। तो मैं यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से आपसे ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको फाइनेंस के ऊपर, पैसे के ऊपर या फिर जिस तरह के टॉपिक के ऊपर आप वीडियोस देखना चाहते हैं आगे, उसके बारे में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप आगे फ्यूचर में किस तरह के वीडियोस रेगुलर देखना चाहते हैं। जैसे कि अगर आप money management के ऊपर, Financial Lesson के ऊपर, या फिर जो फाइनेंशियल बुक्स है उनकी समरी के ऊपर, या फिर स्टॉक मार्केट इन्वेस्टिंग के ऊपर, म्यूचुअल फंड इन्वेस्टिंग के ऊपर, या फिर जो दूसरे इन्वेस्टमेंट के अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसके ऊपर आप वीडियोस देखना चाहते हैं, इसके बारे में आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों I hope कि आपको इस वीडियो से जरूर कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अगर काम का लगा हो तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।